zee entertainment में 14% की भारी गिरावट आई है। चलिए बताते हैं कि आखिर निवेशक इसमें क्यों बिकवाली कर रहे हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Moneycontrol Hindi. Zee group की कंपनी zee entertainment enterprises के शेयरों में आज यानी 23 फरवरी को भारी बिकवाली दिख रही है। इंट्राडे में तो ये 14% से ज्यादा फिसलकर 176.60 रुपए के भाव तक आ गए। इसके शेयरों में ये गिरावट नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के एक आदेश के चलते हो रही है। दरअसल NCLT ने zee entertainment की दिवाली प्रक्रिया को मंजूरी दे दी है। ये शेयर फिलहाल 9.18% की गिरावट के साथ 187 रुपए के भाव पर ट्रेड हो रहे हैं। NCLT ने ये आदेश इंडसइंड बैंक की याचिका पर दिया है। दरअसल zee entertainment ने बुधवार यानी 22 फरवरी को एक्सचेंज फाइलिंग में NCLT के आदेश के बारे में ये जानकारी दी है। एक्सचेंज फाइलिंग में दी गई जानकारी के मुताबिक NCLT ने 22 फरवरी 2023 की तारीख में zee entertainment की कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस शुरू करने का आदेश दिया है। इंडसइंड बैंक ने इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016 के सेक्शन 7 के तहत कंपनी के खिलाफ ये याचिका दायर की थी। बता दें कि करीब 3 साल पहले फरवरी 2020 में इंडसइंड बैंक ने zee entertainment के 89 करोड़ रुपए के बकाये के लिए बैंक्रप्सी कोर्ट का रुख किया था। अब बात करें कंपनी की दिसंबर तिमाही के बारे में, तो zee entertainment के लिए करंट फाइनेंशियल ईयर 2022 से 23 की तीसरी तिमाही अक्टूबर से दिसंबर 2022 ज्यादा बेहतर नहीं रही। कंपनी का नेट प्रॉफिट सालाना आधार पर 92% गिरकर 298.98 करोड़ रुपए से महज 24.32 करोड़ रुपए रह गया। वहीं zee entertainment के शेयर पिछले साल 4 अप्रैल 2022 को 308.65 रुपए के भाव पर थे, जो एक साल का रिकॉर्ड हाई है। ये इस लेवल से अब तक 39% से ज्यादा फिसल चुके हैं और 23 फरवरी को ये इंट्राडे में 176.60 रुपए के भाव पर आ गए। बता दें कि यहाँ मुहैया जानकारी सिर्फ सूचना हेतु दी जा रही है। मार्केट में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। निवेशक के तौर पर पैसा लगाने से पहले हमेशा एक्सपर्ट से सलाह लें। Moneycontrol की तरफ से किसी को भी पैसा लगाने की यहाँ कभी भी सलाह नहीं दी जाती है। मार्केट की इनसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए Moneycontrol Hindi के यूट्यूब चैनल को। साथ ही साथ बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। इसके अलावा आप हमें Facebook, Instagram और Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।